नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज खबर कार्यक्रम। खबर की खोज, सच की पड़ताल, जनपक्ष नजरिया, बेखौफ बेबाक, सत्ता का झूठ बेनकाब, आग में तपी पत्रकारिता दागती है सवाल दर सवाल। दीपावली की जगमगाहट में आम भारतीय नागरिक का तो दिवाला ही निकला हुआ है। आमदनी अठन्नी खर्चा रुपये का जो गाना है वह तो आउटडेटेड हो गया है। अब तो आमदनी चवन्नी पर आ गई है और खर्चा पेट्रोल डीजल की कीमतों की तरह आगे ही भागा जा रहा है, उसमें आग लगी हुई है। बस याद दिलाने के लिए इसका हवाला देना जरूरी है कि 2014 में पेट्रोल का दाम 71 रुपीस था, 71 रुपए का था पेट्रोल। डीजल का दाम 55 रुपीस, 55 रुपए था। उस समय कच्चा तेल 105, 105 डॉलर बैरल था और नवंबर में, नवंबर 2021 में पेट्रोल पहुंच गया है 109 से भी ऊपर, डीजल 98 से भी ऊपर, और वह भी तब जब कच्चा तेल पचासी, 85 डॉलर बैरल है। हाल यह है कि उत्तर प्रदेश तक के जो भाजपा के नेता हैं sunil bharala, उन्होंने अभी modi सरकार को एक पत्र लिखा है और उसमें उन्होंने कहा है कि लोगों में गहरा असंतोष बढ़ रहा है। जिस तरह से पेट्रोल डीजल की कीमतें बढ़ रही हैं, तमाम ज़रूरी चीज़ों की कीमतें बढ़ रही हैं, उसने बड़े पैमाने पर आम नागरिकों के भीतर गहरा गुस्सा पैदा किया है। और क्या बताएं, दो महीने के भीतर खाने का तेल, उसकी जो कीमत है उसमें 20-30 रुपए प्रति लीटर की वृद्धि हुई है। लेकिन यह सब अच्छे दिन चल रहे हैं और अर्थव्यवस्था की स्थिति जितनी खराब है उसके तमाम पैरामीटर्स हमारे सामने हैं। हम और आप बतौर भारतीय नागरिक इसे झेल रहे हैं रोजाना। एक तरफ पेट्रोल, डीजल, खाने के तेल, तमाम ज़रूरी चीज़ों में आग लगी है और हम और आप कैसे भूल सकते हैं कि प्यारी रसोई गैस, वह तो लोगों की पहुंच से ही बाहर होती जा रही है। इसके बारे में एक शब्द न प्रधानमंत्री नरेंद्र modi बोलते हैं, न कोई उनका प्रिय मंत्री। यानी जनता को राम भरोसे छोड़ दिया है modi सरकार ने। आज अपने इस कार्यक्रम में हम खास चर्चा करेंगे एक ऐसी घटना पर, एक ऐसी अंतर्राष्ट्रीय बैठक पर जिस पर हमारी, आपकी या यूं कहें पूरी दुनिया की गहरी नज़र बनी हुई है। हमारी आपकी चिंता है क्योंकि ये हमारे और आपके सर्वाइवल से यानी अस्तित्व से जुड़े हुए मुद्दे पे चर्चा हो रही है। कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, COP26 की बैठक यूनाइटेड किंगडम के ग्लासगोव में शुरू हुई 31 अक्टूबर को और 12 नवंबर तक यह चलेगी।
इसमें भारत सहित 120 देश शामिल हैं। तमाम देशों के प्रमुख यहाँ पहुँचे हैं और वह चर्चा करने जा रहे हैं, या यूँ कहें चर्चा शुरू हो गई है कि किस तरह से दुनिया को क्लाइमेट चेंज यानी जलवायु परिवर्तन के खतरे से बचाया जाना चाहिए, बचाने के लिए क्या कदम उठाए जाने चाहिए। यहाँ पर हम आपको बता दें कि पिछले कई सालों से जो क्लाइमेट चेंज पर कॉन्फ्रेंस होती है, हर साल कॉन्फ्रेंस जो होती है, इस पर उस तरह की सहमति, उस तरह की बातचीत नहीं हो रही थी, या यूँ कहें कि बातचीत बिल्कुल बेमानी हो गई थी, क्योंकि दुनिया को सबसे बड़े खतरे की ओर ढकेलने वाला अमेरिका इससे बाहर हो गया था। अमेरिका के बाहर होने के बाद जिस समय donald trump वहां पर आए, उन्होंने पेरिस एग्रीमेंट जो हुआ था उससे अपनी जो सहमति थी वह वापस ले ली और इस तरह से उसके बाद से लेकर अब तक दुनिया को बचाने का जो अभियान है, जिस तरह से क्लाइमेट चेंज हो रहा है, जिस तरह से देश और दुनिया में जलवायु परिवर्तन की मार पर पड़ रही है, कहीं पर सूखा आ रहा है, कहीं बाढ़ आ रही है, कहीं तूफान आ रहा है और करोड़ों आबादी बिल्कुल तबाही और बर्बादी के कगार पे खड़ी हुई है। यह सारे मुद्दे विश्व मानचित्र से गायब हो गए थे। लेकिन इस समय जो बैठक हो रही है COP26, इसमें दोबारा से यह आशा जगी है कि हम, आप और तमाम देश मिलकर सोचेंगे कि दुनिया को कैसे बचाया जा सकता है। क्लाइमेट चेंज पर जब भी डिस्कशन होता है, जब भी बात होती है जलवायु परिवर्तन पर, तो सबसे बुनियादी चीज़ जो आती है कि विकासशील देश और विकसित देश, यानी डेवलप्ड कंट्रीज और डेवलपिंग कंट्रीज, इन दोनों के बीच क्या रिश्ता होगा, कौन अपना उत्सर्जन कम करेगा। उत्सर्जन कम करने का मतलब है विकास की रफ्तार को कम करना। और यहाँ पर जो न्याय की बात है, न्याय की बात यह है कि विकसित देशों ने, डेवलप्ड कंट्रीज ने, चाहे वो अमेरिका हो, ब्रिटेन हो या पूरा का पूरा पश्चिमी देश, पूरा का पूरा जो इलाका है, उसने औद्योगिक क्रांति से लेकर अब तक जिस तरह का उत्सर्जन किया है, जिस तरह से अंधाधुंध विकास किया है, उसने पूरी दुनिया को खतरे में डाला है। और खतरे में डालने पर सबसे पहला नंबर अमेरिका का है। तब सवाल यह उठता है कि दुनिया को बचाने की जो जिम्मेदारी है वह भी उन देशों की ज़्यादा होनी चाहिए जिन्होंने इस दुनिया को सबसे ज़्यादा बर्बाद किया है। और पेरिस समझौता इस ओर इशारा करता है। आज जब COP26 हो रहा है, उसमें इस पर चर्चा होना बहुत ज़रूरी है। इन तमाम मुद्दों पर हमने बातचीत की d raghunandan से, जो दिल्ली साइंस फोरम से जुड़े हुए हैं और क्लाइमेट चेंज यानी जलवायु परिवर्तन पर बहुत पैनी निगाह लंबे समय से बनाए हुए हैं, और उनसे जानने की कोशिश की कि वह ये जो COP26 चल रहा है इसे कैसे देखते हैं। आप क्या देखते हैं कि ये जो समिट है COP26, इसके सामने क्या चुनौतियां हैं, क्या इमीडिएट एक्शंस हैं जो पूरे दुनिया के जो नागरिक हैं चाहते हैं कि क्लाइमेट चेंज पर हस्तक्षेप हो?
अभी हाल में एक दो महीने पहले आईपीसीसी के अंतर्राष्ट्रीय जो वैज्ञानिक संगठन है, उन्होंने एक रिपोर्ट निकाली जिसमें उन्होंने कहा कि अगर इस लक्ष्य तक पहुंचना है तो 2030 तक हमें 2010 की तुलना में विश्व भर के उत्सर्जन को आधा करना पड़ेगा 2010 की तुलना में। मगर जहां पे हम खड़े हैं 50% जहां कम होना था, हम 16% आगे निकल चुके हैं। यानी हम लक्ष्य से केवल ना कि बहुत पीछे हैं, हम पीछे खिसके जा रहे हैं।
मतलब हमने बिल्कुल उल्टा काम किया है, तमाम देशों ने मिलकर तमाम उल्टा काम किया है।
और अगर बिल्कुल उल्टा काम किया है, और अगर इस रफ्तार से हमारी उत्सर्जन अगर बढ़ती रहे तो 1.5 या 2 अंक सेल्सियस की छोड़िए, हम दो अंक, दो दशमलव सात अंक सेल्सियस की तरफ हम देख रहे हैं। तो आप समझिए कि अभी इसी साल हमने विश्व भर में देखा है, यूरोप में बाढ़ आई है, जर्मनी, इंग्लैंड वगैरह में बहुत भयानक बाढ़ आई है। पहली बार मेरे ख्याल से 100 साल के बाद वहां पे 500-600 से ज्यादा लोगों की मृत्यु हुई है बाढ़ में, यूरोप जैसी जगह पे। और नीचे सदर्न यूरोप, दक्षिणी यूरोप में आग लगे हैं जंगलों में, आधे जंगल ग्रीस इत्यादि वहां पे नष्ट हुए हैं। अमेरिका में, कनाडा में जो आम तौर से एक सर्दी का देश माना जाता है, वहां 50 अंक सेल्सियस के ऊपर तापमान पहुंच चुका है।
जी।
जंगलें वहां पे बड़ी पैमा, बड़े पैमाने पे नष्ट हुए हैं। तूफान एक के बाद एक नजर आ रहे हैं। तो ये सब जलवायु परिवर्तन के खतरनाक
असर है।
इम्पैक्ट्स हैं, इशारे हैं कि किस दिशा में हम बढ़ रहे हैं। और ये हो रहा है जब विश्व भर का तापमान 1.1 डिग्री बढ़ा है। तो आप समझ लीजिए, ये अगर हालत 1.1 में है तो 2.7 में कहां तक पहुंचेंगे।
जी, जी।
तो इसीलिए ये बहुत महत्वपूर्ण है कि हम 2 अंक सेल्सियस से जितना कम हम कर सकते हैं और हो सके तो एक दशम, एक दशमलव पांच तक हम अगर सीमित रखें, तब शायद इतने भयानक असर हमें जलवायु परिवर्तन के ना दिखे। तो ये महत्व है इस COP26 का कि हम तो जहाँ होना चाहिए था उसके पीछे हटे हैं, उल्टी दिशा में जा रहे हैं। तो यहाँ पे जब 200 देश इकट्ठे हुए हैं, क्या हम सब मिलके एक ऐसा प्रणाली बनाएँ जो उत्सर्जन को कंट्रोल करे, ताकि ये जो बढ़ता हुआ खतरा पूरे दुनिया के सामने दिख रहा है उसको कहीं ना कहीं हम उसको काबू कर पाए। ये महत्व है COP26
जो विकसित विकासशील देश हैं, जो डेवलपमेंट जिनके लिए बहुत जरूरी है, उसमें भारत है, उसमें ऐसे भी देश हैं अफ्रीका के जहाँ पे बुनियादी तौर पे भी बहुत विकास, बहुत ऊर्जा की जरूरत है। ये जो इक्विलिब्रियम की बात है कि भाई उनको यहाँ देना चाहिए, जो पेरिस समझौते में भी बहुत बड़ा मुद्दा था, उस समय था कि विकसित देश जो हैं कुछ देंगे इधर विकासशील देशों को, और ताकि वो भी जिंदा रह सके। बिना ऊर्जा के जिंदा रहना बहुत मुश्किल है किसी भी देश का। यह कितना बड़ा चैलेंज COP26 के सामने है, ये जो डिबेट है विकसित देशों और विकासशील देशों के बीच।
का। ये कोशिश कुछ कुछ हद तक विकासशील देश इसमें सफल रहे हैं पेरिस अग्रीमेंट के बाद से खास करके, क्योंकि पेरिस समझौता में जो ऐतिहासिक उत्सर्जन हुए हैं वो इस समझौते से बिल्कुल गायब कर दिया गया है।
हम्म।
यानी हम केवल आगे को देख रहे हैं कि आज हम कहाँ खड़े हैं और आगे हम क्या करें।
हम्म।
तो उसमें एक जिसे कहना चाहिए गैर बराबरी अपने आप से पैदा होता है, क्योंकि जिस जलवायु परिवर्तन का सामना हम कर रहे हैं उसके लिए जिम्मेदार विकसित देश 75% जितने उत्सर्जन हुए हैं वो ऐतिहासिक 1850 से लेके औद्योगिक क्रांति से लेके आज तक विकसित देशों ने किया है, तभी तो वो विकसित हुए हैं इस ऊर्जा इस उत्सर्जन के वजह से।
हम्म, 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 हम्म,
और उसमें से जैसे आपने कहा अमेरिका ने 50% विकसित देशों के बीच में से 50% से भी ज्यादा उन्होंने उत्सर्जन किया है, तो जिम्मेदारी तो उनकी बनती है। पर आज वो ऐसा चित्र दुनिया के सामने रखना चाहते हैं कि हम भी कुछ करें और विकासशील देश भी कुछ करें तो हम इस समझौते पे पहुँच पाएँगे। ये बहुत ही गलत एक समझ है उनका।
हम्म। मैं आपसे पूछना चाहूंगी, प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने भी कहा है कि हम भारत जो है 2070 तक नेट जीरो पर पहुंच जाएंगे, एक बिलियन की भी बात की है कि इतना हम रिड्यूस करेंगे। इसे आप कैसे देखते हैं? क्योंकि घर में जब हम देखते हैं, भारत में जो सरकार की योजनाएं हम देखते हैं, पेड़ काटने की जो योजनाएं देखते हैं, जिस तरह से औद्योगिक लूट बढ़ रही है, वह बिल्कुल दूसरे ढंग से जा रही है और वहाँ जो कमिटमेंट है वो बिल्कुल दूसरे ढंग से है।
मेरे ख्याल से भारत सरकार ने ये सही कहा है कि हम 2050 तक तो हो ही नहीं सकते, क्योंकि वो तो पूरी दुनिया के लिए एक टारगेट है।
जी जी।
विकसित देशों को इनफैक्ट उससे 10 साल 15 साल पहले होना चाहिए था, ताकि हमें 10-15 साल और मिले। पर हमने अपनी बात रखी कि हम 10-15 साल के बाद रखेंगे। तो पहली बात तो ये कही, मैं उम्मीद तो कर रहा था कि प्रधानमंत्री जब ये कहेंगे तो इस बात पे थोड़ा स्पष्टीकरण और कहेंगे कि हम 2070 को क्यों कह रहे हैं और 2050 को क्यों नहीं मान रहे। क्योंकि अगर आपने देखा होगा अंतरराष्ट्रीय मीडिया में और जो अंतरराष्ट्रीय के पश्चिमी देशों के खास करके एनजीओज में एक तरह की उदासी है कि india ने देखो जी 2070 का एक टारगेट दे दिया जब बाकी सब 2050 तक दे रहे हैं। तो इस बात के लिए प्रधानमंत्री को और स्पष्टीकरण देना चाहिए था कि ये क्यों है। कॉमन बट डिफरेंशिएटेड रिस्पॉन्सिबिलिटी जो एक बिल्कुल असूल है इस पूरे कॉप के साथ जो समझौता है उसको, उसके बारे में समझाना चाहिए था कि ये क्यों है। तो पहली बात तो ये। दूसरी बात जो उन्होंने बाकी जो अपनी तरफ से वायदे रखे हैं ये बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि COP 26 में ये अनिवार्य था कि हर देश जो लक्ष्य हमने पेरिस में रखा था, जो आकांक्षाएँ हमने पेरिस में रखे थे, उसके आगे हम आकांक्षा को दिखाएँ COP 26 में। और अभी तक औपचारिक रूप से भारत ने कुछ नहीं कहा था। तो ये अच्छी बात है कि भारत सरकार ने COP 26 के दौरान इस बात को रखा, पर एक बहुत महत्वपूर्ण लक्ष्य हमने पेरिस के समझौते के दौरान हमारे रखे थे दुनिया के सामने, और वो था कि जंगल कटने की रफ्तार को हम कम करेंगे और फॉरेस्ट के अंदर और फॉरेस्ट के बाहर पेड़ को लगा के हम जितनी कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन कर रहे हैं उसकी तुलना में हम कार्बन डाइऑक्साइड को सोक कर पाएँगे, उसकी मात्रा हम बढ़ाएँगे।
रोक लेंगे। हम्म।
उसके बारे में प्रधानमंत्री के बयान में COP 26 के दौरान चुप्पी है। और हमारे अपने देश में हमने देखा है कि हर प्रस्ताव में सरकार का उद्योगीकरण की तरफ हो, खान की तरफ हो, माइनिंग की तरफ हो, इंफ्रास्ट्रक्चर की तरफ हो, कई अन्य प्रोजेक्ट की तरफ हो, हर प्रोजेक्ट में कुछ ना कुछ जंगल कहीं ना कहीं कट रहे और उसके लिए ये कहा जाता है कि भाई देख लो, आपको या पर्यावरण चाहिए या विकास चाहिए, बताइए। तो ये जो बिल्कुल जिसे मैं कहूँगा असत्य एक तुलना है कि या तो आप विकास चाहें या आप पर्यावरण चाहें, ये बिल्कुल गलत है।
निश्चित तौर पे प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने जिस तरह के वादे किए हैं, अपने भाषण में जो कहा है वहां पर कि वह देश को 2070 तक ज़ीरो एमिशन पर लाएंगे, साथ ही साथ उन्होंने एक बिलियन टन कार्बन उत्सर्जन कम करने का जो वादा किया है, ये तमाम चीज़ें हमारी, आपकी और देश और दुनिया की निगाहों में हैं। लेकिन साथ ही साथ जो बड़ा सवाल है वह यह है कि किस तरह से इसे भारत लागू करेगा। भारत अपने घर में यानी अपने देश में modi सरकार जिस तरह की नीतियों को लागू कर रही है, जिस तरह से पेड़ों की कटाई हो रही है, जिस तरह से जंगल खत्म किए जा रहे हैं, उन सब में ये जो वादे हैं इन्हें कैसे पूरा किया जाएगा। यहाँ याद दिलाना ज़रूरी है कि भारत सरकार ने जिस तरह से पाम ऑयल प्रोडक्शन को हरी झंडी दी है, जो बहुत ही बड़ा खतरा पर्यावरण के लिए माना जाता है, जिस तरह से खनन को पूरी की पूरी बेलगाम छूट दी हुई है, उसमें बड़े पैमाने पे जो जंगल कटेंगे, जो जन जंगल जमीन का नुकसान होगा, उसमें कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन को रोकने या सोखने वाली जो क्षमता है वह भारत की कम होगी। ऐसे में सिर्फ विदेश ही नहीं, देश में भी उन तमाम नीतियों को लागू करना ज़रूरी है जिससे दुनिया को बचाने की दिशा में हम आगे कदम बढ़ा सकें। COP26 के दौरान तमाम नेता मिल रहे हैं, गले मिल रहे हैं, जबरन गले मिल रहे हैं, चिपक रहे हैं। इसको लेकर भी जो खबरें चल रही हैं वह भी अपने आप में बहुत दिलचस्प हैं और उन्हें बहुत बड़े पैमाने पर पढ़ा और देखा जा रहा है। जैसा आपको इस समय स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, हमारे प्रधानमंत्री किस तरह से लोगों से मिल रहे हैं और उनके किस तरह के रिएक्शंस हैं। यह तो बात हुई हंसी मजाक की, लेकिन दुनिया को बचाने का जो अभियान चल रहा है इसमें जो नौजवान एक्टिविस्ट greta thunberg वहाँ पहुँची हैं, जिस तरह से उन्होंने बुनियादी सवालों को उठाया है, पहले दिन वहाँ पर जिस तरह से रैली हुई और वहाँ पर दुनिया से, दुनिया के जो तमाम नेता पहुँचे हैं उनसे दो टूक सवालों में पूछा गया कि कब दुनिया में जो तापमान बढ़ रहा है इसे रोकने के लिए वे अपने कमिटमेंट देंगे। क्या दुनिया का एक जो बड़ा हिस्सा है जो इस समय अपने अस्तित्व के खतरे को झेल रहा है, जो डूब सकता है, जो तबाह हो सकता है, वह जिंदा रहना चाहता है। उसकी पुकार बहुत ज़रूरी है कि आप भी सुने, हम भी सुने और बाकी लोगों को सुनाने का अभियान जारी रखें। शुक्रिया। एक ज़रूरी अपील आपसे कि NewsClick देखें, NewsClick के तमाम कार्यक्रमों को देखें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें, ताकि सच को जिंदा रखने की हमारी जो पूरी की पूरी कोशिश है वह आपके सहयोग से आगे बढ़ती रहे। शुक्रिया।